स्वतंत्र भारत की राजनीति में हमारा आज का प्रकरण है प्रिवी पर्स। हम जानते हैं कि जब देश आज़ाद हुआ था, उस समय देश दो भागों में बटा हुआ था। एक वो प्रांत थे जो कभी अंग्रेज़ों के गुलाम थे, दूसरे वो भाग भूभाग थे जहाँ पर राजाओं का शासन था, जिन्हें हम देसी रियासत या रजवाड़े कहते थे। इन देसी रियासतों का भारतीय संघ में विलय करना अत्यावश्यक था। देसी रियासतों के विलय से ही भारत की एकता और अखंडता बन सकती थी। इन देसी रियासतों के राजाओं को भारत में मिलाना एक चुनौती थी, जिसे नेहरू ने तत्कालीन गृह मंत्री सरदार पटेल को दी। सरदार पटेल ने साम दाम दंड भेद आदि नीति अपनाकर इन देसी रियासतों को भारत में मिलाने का प्रयास किया। देसी रियासतों को मिलाना और उन्हें कुछ विशेषाधिकार देना उस समय एक परंपरा बनी और ऐसा माना जाने लगा कि ये देसी रियासतों के राजा बिना किसी सुविधाओं के या बिना विशेषाधिकारों के भारत संघ में नहीं मिल सकते हैं, इसलिए इन्हें विशेषाधिकार देकर भारत में मिलाया गया। देसी रियासतों को दिए जाने वाली विशेषाधिकार को ही प्रिवी पर्स कहा गया था। उस समय भी कई नेताओं ने इसका विरोध किया था, लेकिन पंडित नेहरू जानते थे कि बिना इन्हें विशेषाधिकार दिए हुए हम इन्हें भारतीय संघ में नहीं मिला सकते हैं। देसी रियासतों को दिए जाने वाले विशेषाधिकार को ही प्रिवी पर्स कहा गया। अब हम बात करते हैं प्रिवी पर्स को लेकर विवाद या प्रिवी पर्स की समाप्ति। देसी रियासतों को दी जाने वाली जो व्यवस्था थी प्रिवी पर्स, वो एक विवादित व्यवस्था थी जिसे समाज में सामाजिक और आर्थिक न्याय की बात नहीं हो रही थी, या हम ये कहें कि सामाजिक और आर्थिक न्याय की अवहेलना हो रही थी, जिसे 1971 में इंदिरा गांधी ने जब उनकी सरकार बनी तो भारी बहुमत से जीत दर्ज करके उसके बाद संविधान में संशोधन किया और प्रिवी पर्स को समाप्त कर दिया। इस प्रकरण के अभ्यास प्रश्न है। पहला प्रश्न है, प्रिवी पर्स से आप क्या समझते हैं? प्रिवी पर्स से तात्पर्य है देसी रियासतों को दी जाने वाली विशेषाधिकार। दूसरा प्रश्न है, आज़ादी के बाद हम जब महाराजाओं को प्रिवी पर्स की सुविधा दी गई तो उस समय इसका विरोध क्यों नहीं हुआ? उस समय इसका विरोध नहीं करने का जो मुख्य कारण था वो ये था कि देश की एकता और अखंडता करने के लिए हमें ऐसा बहुत करना बहुत जरूरी है और ऐसा तत्कालीन गृह मंत्री और प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया और समाज के द्वारा इसका बहुत ज़्यादा विरोध नहीं किया गया, क्योंकि पूरा देश पाँच सौ पैंसठ से ज़्यादा देसी रियासतों में बटा हुआ था और ये भूभाग बहुत ही महत्वपूर्ण थे। अगर ये भूभाग भारत संघ में नहीं मिलते तो भारत की एकता खंडित हो जाती और कहीं ना कहीं वह सुरक्षा की दृष्टि से भारत के लिए खतरनाक हो सकता था। तीसरा प्रश्न है, इंदिरा गांधी ने किन कारणों से और कब महाराजाओं को दी जाने वाली प्रिवी पर्स की व्यवस्था को समाप्त किया? इंदिरा गांधी ने 1971 में इस व्यवस्था को समाप्त किया। इसका मुख्य कारण था सामाजिक और आर्थिक न्याय दिलाना। हम जानते हैं कि हमें संविधान ने मौलिक अधिकार दिए हैं। मौलिक अधिकारों में हमें समानता का अधिकार भी दिया है, लेकिन भारत में हम दो तरह की व्यवस्थाएँ को स्वीकार नहीं कर सकते हैं, एक सामान्य लोगों के लिए, दूसरा देसी रियासतों के राजाओं के लिए। आज के प्रकरण में हमने प्रिवी पर्स पर डिस्कस किया है। इस प्रकरण को आप धैर्य से पढ़िए। धन्यवाद।